हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? दोस्तों आज आपको हम बताने वाले हैं कि EPF से संबंधित बहुत बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है। आपको एक मैसेज दिख रहा होगा, जब आप bank account number का KYC कर रहे हो तो आपको कुछ इस प्रकार का मैसेज आ रहा होगा। मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, यहाँ पर जो लिखा हुआ है उसको भी मैं आपको डिटेल से बता दूंगा। जब आप बैंक का अकाउंट नंबर डाल के और आप कंफर्म कर रहे हो और IFSC code डाल रहे हो तो आपको यह मैसेज आ रहा होगा। यह मैसेज आपको क्यों आ रहा है? जब आप bank account number डाल रहे हो, जो भी अगर आप bank account number change कर रहे हो या फिर आप आपको bank account number वही डालने की कोशिश कर रहे हो, अपडेट करने की कोशिश कर रहे हो अपने UAN या PF अकाउंट के साथ, तो KYC के साथ यह मैसेज आ रहा है। इसमें लिखा हुआ है same bank account number is already seeded against your UAN, मतलब कि यह बोल रहा है जो आप bank account number डाल रहे हो वह सेम है। तो यह क्यों आ रहा है, इसकी प्रॉब्लम का क्या Solution है, मैं आपको इस video में बारीकी से बताने वाला हूं। अब आपको यह मैसेज नहीं आएगा और आप भी अपना बैंक की KYC चेंज कर सकते हो, IFSC code भी चेंज कर सकते हो। बारीकी से मैं आपको इसमें डिटेल से समझाने वाला हूं, इस video के अंदर सब कुछ क्लियर कर दूंगा। तो दोस्तों video के अंदर तक आप पूरा बने रहिए, video स्किप ना करिए, तभी आपको पूरा प्रोसेस समझ में आएगा।
दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन प्रेस करें ताकि हर जानकारी वाला video सबसे पहले आपके पास पहुंच सके।
आप जब UAN और पासवर्ड की मदद से लॉगिन हो जाओगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। अब आपको यहाँ पर यह दिख रहा होगा एक बैनर सा, आपको इसको हटा देना है। यहाँ से क्रॉस का एक निशान होता है, इससे इसको हटा देना है। उसके बाद आपको यहाँ दिख रहा होगा मैनेज का ऑप्शन। इस मैनेज के ऑप्शन पर जैसे ही हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पर ऑप्शन आता है, मैं आपको दिखा देता हूँ KYC का। आपको KYC का ऑप्शन दिख रहा होगा, KYC इधर लिख रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हो तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आता है। अब आपके सामने यहाँ पर कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाता है, मैं आपको दिखा भी रहा हूँ। अब आप जैसे ही अपना जो भी KYC कर रहे हैं न्यू, मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ, यहाँ से आप KYC करते होंगे तो आप जैसे ही इस ऑप्शन पर क्लिक करते हो बैंक के, आपको यहाँ दिख रहा होगा एक, मैं आपको दिखा देता हूँ, click on KYC document to add, मतलब कि आप जो भी अपना डॉक्यूमेंट ऐड करना चाहते हो अपने PF अकाउंट के साथ, उसको आप इसकी मदद से ऐड कर सकते हो। लेकिन इसमें जो ऑप्शन है इनको आप ऐड कर सकते हो, बैंक हुआ, पैन हुआ, आधार हुआ, पासवर्ड हुआ। पासपोर्ट मैं आपको बता देता हूँ इंटरनेशनल कर्मचारी के लिए यूज होता है। अब आपको यहाँ से जब, जब आप बैंक का अकाउंट नंबर चेंज कर रहे हो, बैंक ऑप्शन पर जैसे ही आप क्लिक कर रहे हो, अब बैंक के ऑप्शन पे मैंने जैसे ही क्लिक किया तो आपको यहाँ पर कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिख रहा होगा। आपका नाम को यह ऑलरेडी यह ले लेगा। आपको मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ, यहाँ पर आपका नाम आ जाएगा, आप देखोगे तो आपका नाम आ जाएगा। अब जैसे ही आप अपना bank account number इसमें डालोगे और आप bank account number को दोबारा कंफर्म करने के लिए यहाँ पर डालोगे, उसके बाद जो भी आपका IFSC code है उसको आप यहाँ पर डालोगे, उसके बाद आपको मैं यहाँ सब कुछ आपको ये डाल के दिखा देता हूँ। तो मैं आपको यहाँ पर दिखाने की कोशिश करता हूँ, आपका जो bank account number है वह यहाँ पर आपको शो होगा और आपने जो अपना कंफर्म करने के लिए यहाँ डाला है वह आपको एकदम दिखेगा, एकदम आपको देख सकते हो कि वह क्या नंबर आपने डाला है। अब जो बैंक IFSC code आपने जो डाला है यहाँ पर मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ, यहाँ पर वह उसको आपको वेरीफाई करना होता है। वेरीफाई ऑप्शन दिख रहा होगा, मैं कोशिश करता हूं आपको दिखाने की। इस पर आपने जब ये चारों चीजें डाल दी है, आपने यहाँ पर आपका नाम ऑलरेडी डला रहेगा, आप bank account number आप कंफर्म डालने के बाद में bank account number को और IFSC code आपने डाल दिया है, तो आपको यहाँ नजर आएगा वेरीफाई ऑप्शन। तो वेरीफाई ऑप्शन पर आपको क्लिक करना होता है, क्योंकि यह अपडेट करने के लिए आपको एक बार वेरीफाई पर क्लिक करना होता है। तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूं। अब आप यहाँ देख सकते हो, यहाँ पर मेरे को मैसेज आ गया है। आप देख सकते हो, मैं इस मैसेज को आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूं। Same bank account number is already seeded against your UAN, मतलब कि आपको यह यह बोल रहा है अगर आप अपना bank account number दोबारा अपडेट करते हो उसी अकाउंट को, आपको समझ में आ रहा होगा कि आप जो अकाउंट आपने पहले से दे रखा है ऑलरेडी और उसी अकाउंट को आप दोबारा अपडेट कर रहे हो और उसका IFSC code और अकाउंट नंबर सेम है, तो आपको यह मैसेज आएगा इस प्रकार का, क्योंकि वह अपडेट नहीं होगा, वह क्योंकि एक बार ऑलरेडी हो चुका है तो उसको आप दोबारा नहीं कर सकते। लेकिन अगर आप दोबारा अपडेट करना चाहते हो तो न्यू अकाउंट नंबर आपको अपडेट करना होगा, क्योंकि अकाउंट नंबर अलग होना चाहिए या फिर IFSC code उसका अलग होना चाहिए। आपको समझ में आ रहा होगा। तो आपको यहाँ पर दिख रहा होगा ओके। तो मैं जैसे ही पर क्लिक करता हूं तो यहाँ पर हमको एक मैसेज दिखेगा। आप देख सकते हो यह रेड कलर का एक मैसेज आ गया है और अक्षरों में रेड कलर में आपको मैं दिखाने की कोशिश करता हूं इस चौकोर की मदद से आपको दिख रहा होगा। यहाँ पर ये एक मैसेज होता है, इसको आपको देख सकते हो, इसको पढ़ सकते हो, यह क्या लिखा हुआ है। Same bank account number is already seeded against your UAN, मतलब कि यह बोल रहा है अगर आप Same bank account number को डालोगे तो वह नहीं लेगी, PF उसको नहीं एक्सेप्ट करेगा। आपको या तो आपका bank account number अलग होना चाहिए और IFSC code अलग होना चाहिए, या फिर अगर आपका bank account number वही है लेकिन उसका bank account number सेम है, जैसे कुछ बैंक कन्वर्ट हुए हैं, मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूं इस इमेज द्वारा, जैसे कुछ बैंक बड़े बैंक में कन्वर्ट हुए हैं, दो बैंकों ने साझा करके एक बैंक बना लिया है, तो आपको दिख रहा होगा इस प्रकार से, तो उनका IFSC code change हो चुका है। आपको समझ में आ रहा होगा। तो IFSC code आप अपडेट कर सकते हो, लेकिन अकाउंट नंबर आप अपडेट नहीं कर सकते, क्योंकि अकाउंट नंबर वही होता है। तो आपको समझ में आ रहा होगा, या तो आपका bank account number एकदम अलग होना चाहिए और IFSC code भी अलग होना चाहिए, तब जाके आप अपडेट कर सकते हो, तब जाके आपको यह मैसेज नहीं आएगा। क्योंकि आप जब गलती करते हो तब आपका जो ये मैसेज होता है अब आता है, आप सोचते हो कि हम हमारा बैंक की केवाईसी डाल देते हैं क्योंकि हमने दूसरी कंपनी में वर्किंग कर रहे हैं। तो आप जब उसमें वर्किंग करते हो तो नया bank account number डालते हो तो आपको सोचते हो कि हम हमारे bank account number की केवाईसी भी अपडेट कर देते हैं, लेकिन आप दोबारा ही उसी बैंक अकाउंट की आईएफएससी अपडेट कर देते हो, तो वह कुछ इस प्रकार का मैसेज आपको दिखने को मिलता है। क्योंकि आप जब एक बार bank account number अपना डाल देते हो और उसका IFSC code सेम आप डालते हो और bank account number डालते हो तो वह अपडेट नहीं होता है, आपको यही मैसेज देखने को मिलेगा। आपको समझ में आ रहा होगा। आपको अगर आपने एक बार bank account number अपना डाल दिया है तो उसको दोबारा नहीं डालना है आपको, और अगर आपका bank account number आप चेंज करना चाहते हो तो दूसरे बैंक अकाउंट का नंबर होना चाहिए, दूसरा बैंक का नाम होना चाहिए और वह अकाउंट नंबर अलग होना चाहिए और IFSC code भी अलग होना चाहिए। या फिर आपका अकाउंट नंबर वही है जैसे मैं आपको बता चुका हूं एक इमेज द्वारा, अगर उसका बैंक में कन्वर्ट हो गया है तो उसका bank account number तो वही रहता है, लेकिन IFSC code change हो जाता है। तो आप IFSC code डाल के इस वेरीफाई पर आप क्लिक करके आप अपना अपडेट कर सकते हो। आपको समझ में आ रहा होगा। तो उस प्रकार से आपको फिर यह मैसेज नहीं देखने को मिलेगा। अब आप जैसे ही स्क्रॉल करके आपको मैं नीचे दिखा देता हूं, जैसे ही आप अपना करंटली एक्टिव KYC देखोगे तो आपको यहाँ नजर आएगा आपका bank account number. तो आपका जो bank account number है उसका आपको यहाँ नाम नजर आएगा जिसका है, और बैंक अकाउंट का जो नंबर होता है जिसको हम bank account number बोलते हैं वह आपको यहाँ नजर आएगा। आप, आपको यहाँ नजर आ रहा होगा bank account number है यह है, और यहाँ जो आपका bank account number है उसका डॉक्यूमेंट नंबर होता है। आप देख सकते हो सेम नंबर है नाइन थ्री, और इधर आप देखोगे तो नाइन थ्री आपको दिख रहा होगा। और आपको मैं IFSC code भी दिखा देता हूँ, यहाँ पर सेवन फोर है और यहाँ पर भी आप देखोगे तो यहाँ पर भी सेवन फोर है। आपको समझ में आ रहा होगा। इसके अनुसार ही आप देख सकते हो यह सेम है तो आप अपडेट नहीं कर सकते। उसी नंबर को जब आप डालोगे IFSC code account number और आप वेरीफाई पर क्लिक करोगे यहाँ पर, तो आपको यह मैसेज दिखाई देगा, आपको तभी यह मैसेज आ रहा है। तो या तो आपका अकाउंट नंबर अलग होना चाहिए या आपका IFSC code अलग होना चाहिए, तभी जाके आप इसको अपडेट करते हो। दोस्तों आशा करता हूं यह video आपको पसंद आया होगा। तो दोस्तों कैसा लगा मेरा video? अगर मेरा video आपको पसंद आए तो लाइक करें, आगे शेयर करें और PF से संबंधित हर जानकारी पाने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।